स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर, जहां हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो सच जो अक्सर छुपा दिया जाता है। आज हम बात करने जा रहे हैं पुणे महाराष्ट्र में जो Porsche accident हुआ था उसके बारे में, और कैसे पावरफुल लोग अपने पोजीशन का मिसयूज करके कानून से बच निकलते हैं। तैयार हो जाइए क्योंकि ये सफ़र काफ़ी हार्ड हिटिंग और इमोशनल होगा। एक नौजवान लड़का और एक लड़की बस एक पार्टी से लौट रहे थे जब उनकी ज़िंदगी एक हादसे में ख़त्म हो गई। इस घटना ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया और सड़क पर लोग उतर आए थे जस्टिस मांगने के लिए। लेकिन ऐसे हादसे बार बार होते क्यों है? आइए इनके रूट्स और कॉजेस को समझते हैं। पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस और करप्शन काफ़ी बड़ा फैक्टर है कि पावरफुल लोग अक्सर कानून से बच निकलते हैं। इंडिया में पॉलिटिशियंस और लॉ एनफोर्समेंट्स का नेक्सस काफ़ी स्ट्रांग है। हाई प्रोफाइल लोग इन्वेस्टिगेशन को मैनिपुलेट करते हैं या फिर उसे वीकन या फिर खारिज कर देते हैं। ये सिर्फ स्पेकुलेशन नहीं है, बहुत सारे केसेस ने इस बात को साबित भी किया है। Vedant Agarwal का केस भी कुछ अलग नहीं है। इनिशियल रिस्पॉन्स तो फास्ट था, लेकिन क्या लीगल प्रोसेस इन्फ्लुएंस होकर अग्रवाल फैमिली के फेवर में जाएगा? पहले केसेस को देखकर तो लगता है कि ये पॉसिबल है। कॉर्पोरेट इन्फ्लुएंस और रेगुलेटरी कैप्चर भी क्रिटिकल इश्यूज है। बड़े कॉर्पोरेशंस बहुत पावर बिल्ड करते हैं और गवर्नमेंट पॉलिसीज को अपने इंटरेस्ट के लिए बेंड करते हैं। ये इन्फ्लुएंस लीगल आउटकम्स को फेवरेबल बनाने और पेनल्टीज अवॉइड करने तक एक्सटेंड होता है। ये पब्लिक को इन्फॉर्म करने के बारे में नहीं है, बल्कि ये नैरेटिव कंट्रोल करने के बारे में है। पुणे एक्सीडेंट की इनिशियल कवरेज एक्सटेंसिव थी, लेकिन कितने दिनों तक मीडिया स्पॉटलाइट में बने रहेगी जब तक इन्फ्लुएंशियल प्रेशर उसे डीम नहीं कर देता। आज कुछ लोगों के लिए ये हॉट न्यूज है, कुछ दिनों के बाद लोग रोजाना जिंदगी में वापस चले जाएंगे, कोई नया हादसा ट्रेंड में आ जाएगा। इसी का फायदा उठाकर इस कल्प्रिट अपने आप को कानून से बचाकर भाग जाते हैं या फिर रिहा हो जाते हैं। मीडिया जो एक पावरफुल टूल है पब्लिक ओपिनियन को शेप करने का, अक्सर वो ही इन्फ्लुएंस में होता है। ये इंश्योर करता है कि इनके मिसडीड्स या तो अनरिपोर्टेड हो या फिर पॉजिटिव लाइट में हो। और कल्चरल मैनिपुलेशन, पॉलिटिशियंस और पावरफुल फिगर सोशल और कल्चरल डाइवर्जन को एक्सप्लिसिट करते हैं ताकि अपने पावर को कंसोलिडेट कर सके और अपनी गलतियों से ध्यान हटा सके। इस एनवायरनमेंट में रियल अकाउंटेबिलिटी एक डूअर की बात बन जाती है। जुडिशियरी जो हम जैसे आम लोगों का आखिरी सहारा है जस्टिस का, वो भी मैनिपुलेशन से बचा नहीं है। इन्फ्लुएंशियल लोग प्रोसीडिंग को इंडिफिनिटली डिले कर सकते हैं, लीगल टैक्टिक्स का यूज करके टाइमली जस्टिस के बाद बच निकलते हैं। इनके महंगे वकील ऐसे आर्गुमेंट देते हैं कि वो लगता है कि कोई थ्रिलर मूवी की स्टोरी चल रही हो। ये सिर्फ डिले नहीं है, जस्टिस का डिनायल है। जैसे हम अब तक बड़े बड़े ड्रिंक एंड ड्राइव के केसेस देखते आ रहे हैं, क्या Vedant Agarwal भी ऐसे ही छूट जाएगा? पब्लिक रिसोर्सेज जो सोशल बेटरमेंट के लिए है, अक्सर पावरफुल लोग उसे मिसयूज करते हैं अपने पर्सनल गेन के लिए। ऐसे केसेस में लोग भूल जाए, इसलिए इन केसेस को आगे की तारीख आगे की तारीख बोलकर इन्हें आगे बढ़ाया जाता है।
तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख मिलती रही है, लेकिन इंसाफ नहीं मिला मिलॉर्ड, इंसाफ नहीं मिला। मिली है तो सिर्फ ये तारीख।
क्या पावरफुल लोगों की लीगल टीम एक्सक्लूसिव करके केस को डिले और डिल्यूट कर देती है जब तक पब्लिक आउटरीच और जस्टिस भूल जाए। पब्लिक रिसोर्सेज जो सोशल बेटरमेंट के लिए है, अक्सर पावरफुल लोग मिसयूज करते हैं अपने पर्सनल गेन के लिए। अग्रवाल फैमिली का ये केस बताता है कि कैसे पावरफुल लोग अपने पावर का यूज करके कैसे सिस्टम को खरीद सकते हैं। Bank loan default by influential business figures, ये भी एक मेजर इशू है। ह्यूज लोन्स पब्लिक सेक्टर में बैंक से लिए जाते हैं, वो भी अक्सर रिपे नहीं किए जाते, रिजल्टिंग इन सिग्निफिकेंट लॉसेस। ये डिफॉल्ट फ्रिक्वेंटली राइट ऑफ कर दिए जाते हैं, leaving burden on tax payers. जब इन्फ्लुएंशियल इंडिविजुअल पब्लिक रिसोर्सेज का मिसयूज करते हैं और फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी से इवेड करते हैं, पब्लिक को ही उसका प्राइस पे करना पड़ता है। ये ट्रैजिक इंसिडेंट सिर्फ एक यंग मैन और एक रेकलेस एक्ट के बारे में नहीं है, ये एक सिस्टम के बारे में है जो repeatedly fails to hold the powerful accountable. ये एक लीगल और सोशल फ्रेमवर्क के बारे में है जो अर्जेंट रिफॉर्म करने की जरूरत है ताकि जस्टिस एक प्रिविलेज ना बन सके और रिच और इन्फ्लुएंशियल लोगों के लिए। पब्लिक आउटक्राई जो पुणे एक्सीडेंट के बाद हुई, एक कॉल टू एक्शन है। हमें स्ट्रॉन्गर लॉ चाहिए, ट्रांसपेरेंट गवर्नेंस चाहिए और एक अनवेवरिंग कमिटमेंट टू जस्टिस चाहिए। हमें अपने लीडर्स और इंस्टीट्यूशन को अकाउंटेबल रखना चाहिए। इस पुणे एक्सीडेंट ने एक बार फिर ये सवाल उठा दिया है कि हमारे देश में जस्टिस सिर्फ एक ड्रीम क्यों बन गया है। लोग सड़क पर है इंसाफ की मांग कर रहे हैं, लेकिन ये मांग कब तक पूरी होगी जब तक हमारे सिस्टम में ऐसे करप्ट लोग भरे हैं। पब्लिक का ये प्रेशर ही है जो पावरफुल लोगों को अकाउंटेबल रख सकता है। अगर हम सब मिलकर आवाज़ उठाएंगे तो कोई भी पावर मिसयूज को अंजाम नहीं दे सकती। पब्लिक प्रेशर और मीडिया पावर से ही सिस्टम में सुधार आएगा। और ये सिर्फ पुणे एक्सीडेंट की बात नहीं है, हर जगह हर शहर में ये मूवमेंट चालू रहना ज़रूरी है। ये ज़रूरी है कि हम अपनी आवाज़ उठाएं, कॉन्क्रीट स्टेप उठाएं ताकि ऐसे हादसे दोबारा ना हो। हमारी ज़रूरत है हमारे स्ट्रॉन्गर लॉज की जो ट्रूली इन्फोर्स किए जाए ताकि हर कॉमन मैन को उसका राइट टू जस्टिस मिल सके, ताकि कल ऐसे हादसे आपके और मेरे साथ ना हो। जस्टिस सिस्टम को रिफॉर्म करना होगा। Speedy trials, strict permissions for offenders और no interference from powerful individuals, ये सब इंश्योर करना होगा। सिर्फ तभी हम एक फेयर और सिविलाइज सोसाइटी बना सकते हैं। मीडिया का रोल यहाँ पे बहुत क्रूशियल होता है। इंडिपेंडेंट और फियरलेस जर्नलिज्म ही पावरफुल लोगों का अकाउंटेबल रख सकता है।
मीडिया को ऐसे केसेस को कंटिन्यूअसली फोकस में रखना चाहिए और पब्लिक को सच्चाई से अवेयर करते रहना चाहिए। और पब्लिक अवेयरनेस भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। हर एक सिटीजन को अपना रोल समझना होगा। Social media campaigns, community meetings और कांस्टेंट विजिलेंस से हम एक स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेटिक सेटअप बना सकते हैं जहां हमें जस्टिस प्रिवेल कर सके। ये आखिर में हम पे डिपेंड करता है अवेयरनेस फैलाना और अपने लीडर्स को अकाउंटेबल रखना हम सबका फर्ज है। ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी और जस्टिस के लिए हमें मिलकर काम करना होगा। अब वक्त आ गया है अपनी डेमोक्रेसी को करप्ट और पावरफुल लोगों के चुंगाल से बाहर निकालने का। मिलकर हम एक फेयर इंडिया बना सकते हैं। अब वक्त आ गया है कि ऐसे दिखाने का कि कानून सबके लिए इक्वली सर्व करे, चाहे उनका स्टेटस या फिर इन्फ्लुएंस कुछ भी हो। मिलकर हम सबको इक्वल ट्रीट करें, ये जस्टिस देने वाला इंडिया हम बना सके। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। अवेयरनेस फैलाइए और मिलकर डिफरेंस क्रिएट करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।